नमस्कार साथियों, ALPHA TOBETACLASSES में आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम क्या करेंगे, इंस्टॉलमेंट के जितने भी 2022 में क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनको आज हम डिस्कस करेंगे। ये वीडियो हमारे आने वाले cgl mains 2022 के लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है और भी स्टूडेंट्स जो भी अभी इस साल में एग्ज़ाम लिखने वाले हैं, CHSL, MTS या और भी कोई अन्य एग्ज़ाम, वो भी लोग इस वीडियो को रेफ़र कर सकते हैं। स्टार्ट करने से पहले साथियों एक चीज़ आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ कि यदि आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर अभी तक नहीं जुड़े हैं तो आप जुड़ सकते हैं। वहाँ पर आपको रेगुलरली मंथली करंट अफेयर्स जो होते हैं उनकी मैगज़ीन जो है आपको अपलोड की जाती है। ये जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, ये नवंबर 2022 की मैगज़ीन है। अभी रिसेंटली हमने क्या किया था कि लास्ट एक साल के जनवरी 2022 से जनवरी 2023 तक जितने भी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स हैं उनका एक अच्छा PDF आपको इस पर्टिकुलर फॉर्म में देखने को मिलेगा हमारे टेलीग्राम चैनल पर। और भी अच्छे कंपाइलेशंस आप प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। तो आप ज्वाइन कर सकते हो इस टेलीग्राम हैंडल को। इसका लिंक आपको कहाँ मिलेगा, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिलेगा, या फिर आप टेलीग्राम चैनल या फिर आप अपने टेलीग्राम पर सर्च कर सकते हो ALPHA TO BETA CLASSES करके, ठीक है। ये हमारा Official Channel है। साथ ही साथ हम, हमने एक इनिशिएटिव शुरू किया है जिसमें हम क्या करते हैं, डेली दो सब्जेक्ट्स के डेली दो सब्जेक्ट के पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन पंद्रह पंद्रह क्वेश्चनों का क्विज अपलोड करते हैं। ये हमारा Quiz Channel है, ये भी हमने रिसेंटली ज्वाइन स्टार्ट किया है और इस पर लगभग 3700 के आसपास बच्चे जो हैं जुड़े हुए हैं। तो इस चैनल को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। और हर दिन आपको 15 क्वेश्चन रीजनिंग के और 15 क्वेश्चन इंग्लिश के और 10 क्वेश्चन मैथ के और 15 क्वेश्चन जीएस के, ठीक है, ऑल्टरनेट डे पे आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। हैंडल इसका क्या है, A to B quiz, इसको इस नाम से आप इसको सर्च कर सकते हैं और इसका लिंक भी मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ठीक है। तो आइए बढ़ते हैं अपने पहले क्वेश्चन पर। ये हमारा पहला क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को देखें आप, क्वेश्चन में क्या दिया गया है, तो क्वेश्चन में दिया गया है a sum of 6000 is to be paid back in 2 equal instalment, ठीक है। तो 6000 रुपये की राशि को दो बराबर इंस्टॉलमेंट में पे किया जाना है, ठीक है। और each instalment is to be paid at the end of every year, और सालाना ये मुझे इंस्टॉलमेंट देनी है, ठीक है। आपसे पूछ रहा है कि इस, इस इंस्टॉलमेंट की वैल्यू कितनी होनी चाहिए यदि जो इंटरेस्ट है वो 2% है, ठीक है। और ध्यान देना यहाँ पर compound interest लिखा हुआ है, ठीक है। तो आपकी ये वैल्यू बतानी है इंस्टॉलमेंट की, और ये जो वैल्यू है ये आपको राउंड ऑफ करके बतानी है, ठीक है। तो अब आप देखो, आपसे ये बोला गया है कि 6000 रुपये की जो राशि है उसको मुझे दो इक्वल इंस्टॉलमेंट में पे करना है, और 2% क्या है, ब्याज की दर। अब आप खुद बताओ, compound interest पे अगर 2% ब्याज की दर है तो 2% की इक्विवेलेंट फ्रैक्शन, फ्रैक्शन क्या होती है, वो होती है 1/50। मतलब अगर 50 प्रिंसिपल रहा होगा तो मैंने इंस्टॉलमेंट 51 की दी होगी, ठीक है।
और अगर ये तो फर्स्ट साल का है, सेकंड साल का अगर मैं बात करूँ कि जो सेकंड installment होगी, क्योंकि सालाना installment दी जा रही है, तो सेकंड जो होगी वो होगी, अगर ये पच्चीस सौ है तो ये कितना होगा, इक्यावन का स्क्वायर, और इक्यावन का स्क्वायर कितना होता है आपको पता होगा, पच्चीस सौ एक और पचास दूनी पाँच सौ, तो ये हो जाएगा एक जीरो जीरो तीन हज़ार एक, ठीक है। पच्चीस सौ तो एक हो गया, पचास प्लस एक ये सौ आएगा यहाँ पर, ठीक है। तो ये हो जाएगा एक ज़ीरो छः एक, तो इक्यावन का जो स्क्वायर होगा वो होगा छब्बीस सौ एक, ठीक है। अब आप एक बात बताओ, इसने यहाँ पर एक वर्ड लिखा हुआ है, वो क्या है, वो ये है कि जो installment है ये बराबर होनी चाहिए, तो बट यहाँ पर हमारी ये छब्बीस सौ एक है और ये इक्यावन है, तो इसको भी छब्बीस सौ एक बना लेते हैं, तो इक्यावन से मल्टीप्लाई करेंगे इस पूरी रेशो को, ठीक है। तो मेरा नेट जो प्रिंसिपल है वो कितना आ जाएगा, पच्चीस सौ तो एक आ जाएगा प्लस, अब इक्यावन को पचास से गुना करना है ना, तो इक्यावन को पाँच से गुना करेंगे तो क्या आएगा, पाँच और पच्चीस और एक जीरो चिपका देंगे, यहाँ पर कितना आ जाएगा छब्बीस सौ एक रुपये की ये मेरी एक installment है। ध्यान देना ये मेरा नेट प्रिंसिपल है, ठीक है। तो अब आप खुद बताओ कि ये जो नेट प्रिंसिपल है ये आपको दिया कितना हुआ, ये छः हज़ार दिया हुआ है, बट यूनिट में इसकी वैल्यू कितनी आई है, ये आई है, और इसको प्लस करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा पचास और पचास, तो पचास पचास जो है ये यूनिट इसकी वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। इसको इक्वेट करेंगे किससे, छः हज़ार से, तो एक यूनिट की वैल्यू जो आएगी वो आएगी छः हज़ार बटा पचास पचास इंटू में, अब मुझे वैल्यू निकालनी है किसकी, installment की, तो उसकी वैल्यू एक installment की वैल्यू कितनी है, छब्बीस सौ एक, तो छब्बीस सौ एक से इसको गुना कर देंगे, ठीक है। इसको आप सॉल्व करेंगे तो ज़ीरो से ज़ीरो कट जाएगा, पाँच से इसको काटेंगे तो एक सौ एक और ये कितना आ जाएगा एक सौ बीस, ठीक है। और फर्दर इसको इससे डिवाइड करेंगे तो आपको जो वैल्यू मिलने वाली है वो अप्रॉक्स इसके आसपास जाएगी तीन हज़ार नब्बे पॉइंट तीन के आसपास, ठीक है। कैलकुलेशन आप कर लोगे अपने एंड पे, तो इसको आप फर्दर सॉल्व करोगे तो आपको क्या मिलेगा, ये मिलेगी वैल्यू तीन हज़ार नब्बे पॉइंट दो नौ समथिंग मिलेगी, ठीक है। तो इसको आप अप्रॉक्सीमेटली बोल सकते हो तीन हज़ार नब्बे पॉइंट तीन, ठीक है। ये हमारा सेकंड क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को देखिए आप, इस क्वेश्चन में क्या दिया गया है, इसमें दिया गया है what annual instalment will discharge a debt of पाँच हज़ार छप्पन सौ चौंसठ रुपये इन चार साल at twelve percent simple interest, ठीक है। तो आपको डेट दिया गया है, ठीक है। डेट कितना दिया हुआ आपको, छप्पन सौ चौंसठ रुपये दिया गया है, ठीक है। तो आपको पता होगा इस टाइप के क्वेश्चन को आपको कैसे हैंडल करना है। तो अगर मैं मान लेता हूँ कि मेरी पहली installment, क्योंकि मुझे installment ही निकालनी है, मैं मान लेता हूँ मेरी पहली installment सौ रुपये की रही होगी, ठीक है, और मुझे कितनी installment देनी है, what annual instalment will charge a debt of छप्पन सौ चौंसठ इन चार साल। चार साल मतलब एनुअल installment दे रहा हूँ तो चार installment हो जाएंगी, ठीक है। तो अगर मैं चार installment मान लेता हूँ सौ सौ रुपये की है, ठीक है। बट आप ध्यान दें कि बारह परसेंट simple interest चार्ज हो रहा है, मतलब अगर ये installment यहाँ पर दी जाएगी तो इस पर तीन साल का ब्याज लगेगा, तो तीन साल का सौ पे ब्याज लगाऊंगा और कितने परसेंट, बारह परसेंट पे, ठीक है। तो बारह परसेंट लग रहा है तीन साल के लिए, तो मतलब छत्तीस रुपये ऐड हो जाएंगे।
और अगर इसको इस साल में देता तो दो साल का मतलब चौबीस परसेंट और ऐड हो जाएंगे, प्लस इसको इस साल में देता तो एक साल का जुड़ जाएगा, मतलब एक साल मतलब बारह रुपये जुड़ जाएंगे। तो चार सौ तो एक हो गया और ये कितने हो गए छत्तीस, चौबीस और बारह कितने हो गए, चौबीस और बारह हो गए छत्तीस, छत्तीस और छत्तीस, छत्तीस और छत्तीस इज बहत्तर, तो चार सौ बहत्तर रुपये आपका जो है डेट आ गया, ठीक है। तो चार सौ बहत्तर रुपये जो आपका डेट आया, बट एक्चुअल सवाल में ये कितना दिया हुआ है, छप्पन सौ चौंसठ रुपये दिया हुआ है, ठीक है। तो एक यूनिट की जो वैल्यू है आपकी वो कितनी आएगी, छप्पन सौ चौंसठ बटा चार सौ बहत्तर, ठीक है। आपसे पूछा गया एनुअल Installment पूछा है ना, तो Installment आपकी सौ रुपये है, तो इसको गुना कर देंगे सौ से, ठीक है। आठ से ये संख्या चेक कर लो, ये कट रही है बिल्कुल, ये तो जाएगी जाएगी, तो आठ से इसको कर काटूंगा तो ये कितना हो जाएगा, एट फाइव ज़ा फोर्टी, एट नाइन ज़ा सेवेंटी टू, और ये कितना आ जाएगा एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स और एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, ठीक है। फिफ्टी नाइन से इसको अगर मैं काटता हूँ तो पाँच सौ नब्बे पे तो वो पूरा कट जाएगा, और मेरे हिसाब से बारह पे कटेगा क्योंकि फिफ्टी नाइन पाँच सौ नब्बे तो हो जाएगा और फिफ्टी नाइन का डबल कितना होता है एक सौ अट्ठारह, तो इसको आप चेक कर सकते हो नौ दस, बिल्कुल ये बारह पे कटेगा, तो बारह सौ रुपये जो है ये आपकी क्या आ जाएगी, ये आ जाएगी आपकी एनुअल Installment। तो ऑप्शन सी आपका सही आंसर है। बढ़ते हैं आगे, इस क्वेश्चन को देखें आप। इस क्वेश्चन में क्या दिया गया है, इसमें दिया गया कि a car with a price of साढ़े छः लाख रुपये is bought by making some down payment. तो भाई साढ़े छः लाख रुपये की कोई कार है, उसको कुछ डाउन डाउन पेमेंट के साथ जो है खरीदा जाता है। ऑन द बैलेंस, तो जो डाउन पेमेंट आपने कर दी उसके बाद जो बैलेंस बचता है उस पर एक simple interest चार्ज होगा दस परसेंट का, ठीक है। And the money is to be paid back in twenty equal annual installment. ध्यान देना बीस एनुअल इक्वल Installment पे पे किया जाएगा, हर Installment जो है वो पच्चीस हज़ार की होगी। तो आपसे पूछ रहा है डाउन पेमेंट कितनी करी गई होगी। तो साथियों मेरे को खुद बताओ, अगर साढ़े छः लाख रुपये की गाड़ी है, ठीक है, मैं मान लेता हूँ मैंने एक्स रुपये डाउन पेमेंट की, ठीक है, तो ये जो बची हुई राशि है ये क्या होगा, ये आपका बैलेंस हो जाएगा। और इसने बोला है बैलेंस पे क्या चार्ज होगा, दस परसेंट simple interest. तो अगर दस परसेंट simple interest चार्ज हो रहा है तो ये अमाउंट कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी इलेवन बाई टेन, ठीक है। और इसकी वैल्यू कितनी होगी साथियों, ये जो बचा हुआ पार्ट है ना यही आपने में पे किया है, तो इन Installment की जो टोटल अमाउंट है वो कितनी पे गई की गई है, वो है पच्चीस पच्चीस हज़ार, पच्चीस हज़ार साथियों एक Installment है, तो बीस Installment पे जो ये वैल्यू होगी ये कितनी हो जाएगी, ये हो जाएगी पाँच लाख। तो सॉल्व करने पे कितना आ जाएगा, अब आप खुद बताओ, इसको मैं लिख सकता हूँ six fifty thousand minus x into ग्यारह इक्वल टू कितना हो जाएगा ये पाँच लाख, इसको दस से गुना करेंगे तो ये तो ऑलरेडी कितना था पाँच सौ हज़ार था ना, तो ये हो जाएगा पाँच हज़ार थाउजेंड, ठीक है, क्योंकि पाँच सौ थाउजेंड इक्वल टू फाइव लाख, और एक दस यहाँ से आएगा तो पाँच सौ हज़ार हो जाएगा, पाँच हज़ार थाउजेंड हो जाएगा ये, ठीक है। और ये कितना हो जाएगा ग्यारह से गुना करने के बाद जीरो पाँच छः पाँच ग्यारह, छः और एक सात, ये इतना हो जाएगा minus eleven x equal to five thousand के। अब साथियों खुद बताओ, इसको मैं इधर ले आऊँगा तो सात हज़ार में से जब मैं पाँच हज़ार माइनस करूँगा तो ये कितना बचेगा, ये बचेगा दो एक पाँच zero thousand equal to eleven x. अब मुझे यहाँ से क्या बताना, how much is the down payment, तो मुझे एक्स की वैल्यू बतानी है साथियों। तो ये हो जाएगा इक्कीस पाँच ज़ीरो, ठीक है, बटे ग्यारह इंटू हज़ार, ये मेरी एक्स की वैल्यू हो जाएगी। तो अप्रॉक्सीमेटली जब मैं निकालूंगा, क्योंकि मुझे ये अप्रॉक्स के आसपास निकालना है, तो इसको ग्यारह से काटेंगे तो कितना आएगा, ग्यारह एकम ग्यारह, और ये कितना बचेगा दस और एक सौ पाँच, ग्यारह निम निन्यानवे, छः साठ, साठ बचेगा तो ग्यारह पचे पचपन, एक सौ पचानवे के आसपास आएगा साथियों ये वैल्यू। तो इस वैल्यू के आसपास आपकी वैल्यू जाएगी। तो बी ऑप्शन जो है आपका सही आंसर होगा इस केस में। आगे बढ़ते हैं, उम्मीद करते हैं कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। इस क्वेश्चन को देखो आप, क्वेश्चन में पूछा गया है what annual instalment will discharge a debt of छियानवे सौ रुपये इन फाइव साल एट टेन परसेंट simple interest. तो इस टाइप का क्वेश्चन ऑलरेडी हम कर चुके हैं, तो इसको कैसे करना है, तो मैं मान लेता हूँ कि सौ सौ रुपये की मैंने कितनी किश्त दी, पाँच सालों तक देनी है और एनुअल जा रही है, तो मतलब पाँच किश्त हो जाएंगी आपकी, ठीक है। तो ये सौ सौ रुपये की मैंने पाँच किश्त मान ली। अब मैं ये देखूंगा कि लास्ट साल में ही अगर मैं इन सभी किश्तों को पे करता तो कितना देना पड़ता। तो इस किश्त के चार, चार साल के लिए दस परसेंट के हिसाब से चालीस रुपये ज़्यादा हो जाते, और इस किस्त पे कितने ज़्यादा हो जाते भाई, इस किस्त पे तीन, तीन साल के लिए दस परसेंट के हिसाब से तीस रुपये ज़्यादा हो जाते, इस पे बीस रुपये हो जाते और इस पे दस रुपये हो जाते, ठीक है। तो नेट जो मेरा डेट हो जाता वो कितना आ जाता, पाँच सौ प्लस चालीस और तीस सत्तर, सत्तर और तीस सौ, तो मतलब छः सौ यूनिट मेरा डेट आ गया, ठीक है। बट एक्चुअली मेरा जो डेट है रियल वैल्यू उसकी कितनी है, छियानवे सौ, मतलब इसका सोलह गुना है, ठीक है, सोलह गुना हो रहा है। तो मेरी जो इंस्टॉलमेंट है उसका भी कितने गुना हो जाएगा, सोलह गुना हो जाएगा। तो सोलह सौ रुपये जो है वो मेरी इंस्टॉलमेंट आ जाएगी। तो ऑप्शन सी आपका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं साथियों, इस क्वेश्चन को देखो आप। क्वेश्चन में दिया गया है a person borrows rupees one lakh from a bank at ten percent annual simple interest, ठीक है। तो दस परसेंट ब्याज पे उठाता है वो पैसा simple interest पे, ठीक है, and clears the debt in five years, और उस डेट को वो जो है पाँच साल में पूरा कर देता है। If the instalment paid at the end of first year, second and third and fourth year to clear the debt are, मतलब पहले साल के एंड में वो कितना पे करता है, दस हज़ार, दूसरे साल के एंड में बीस हज़ार पे करता है, तीसरे साल के एंड में तीस हज़ार पे करता है, चौथे साल के एंड में चालीस हज़ार पे करता है, ठीक है। What amount should he paid at the end of fifth year to clear his debt, ठीक है। तो साथ ही इसमें बताया गया कि एक बंदा है जो कि एक लाख रुपए का क्या लेता है, ऋण लेता है एक किसी बैंक से दस परसेंट सालाना दर पर, ठीक है। और ये जो दर है ये कितनी है, ये simple interest पे चार्ज की जा रही है।
और वो बताया गया कि पहले से दूसरे, तीसरे और चौथे साल में वो इतनी इतनी अमाउंट पे करता है, तो आपसे पूछ रहा है कि पाँचवें साल के अंत में वो कितनी अमाउंट दे ताकि उसका जो ऋण है वो उससे क्या हो जाए, मुक्त हो जाए, ठीक है, और ऋण जो है उसका वो क्लियर हो जाए। तो साथियों एक बात बताओ, अगर मैं ये बोलता हूँ कि पहले साल में तो अमाउंट कितनी रही होगी जो उसने बोरो की है, वो एक लाख रही होगी, बट पहले साल के अंत में जब ये पैसे पे कर रहा होगा तो वो अमाउंट एक लाख ना रह के उस पर दस परसेंट ब्याज लग चुका होगा, तो वो अमाउंट कितनी हो जाएगी, वो हो जाएगी एक सौ दस हज़ार, ठीक है, मतलब एक लाख दस हज़ार रुपये हो जाएगी वो, ठीक है, एक लाख ना रहते हुए। तो ये फर्स्ट साल के एंड में जो है उसका डेट हो जाएगा, उसकी डेट की वैल्यू हो जाएगी। बट उस टाइम पे उसने दस हज़ार पे कर दी, तो मतलब दस हज़ार में इसमें से माइनस करूँगा, तो दस हज़ार जैसे ही मैं माइनस करूँगा तो ये वापस कितना आ जाएगा, एक लाख आ जाएगा, मतलब सौ थाउजेंड आ जाएगा, ठीक है। तो एक लाख वाल वापस वैल्यू आ जाएगी। अब खुद बताओ ये एक लाख जो वैल्यू होगी ये सेकंड साल के अंत में कितनी हो जाएगी, सेकंड साल के अंत में अगेन इस पर दस परसेंट चार्ज होगा तो ये हो जाएगी वापस से एक लाख दस हज़ार। अब यहाँ पर वो जो है वो बीस हज़ार पे करता है, तो बीस हज़ार मैं यहाँ से माइनस करूँगा, तो बीस हज़ार जैसे ही मैं इसमें से माइनस करूँगा, ट्वेंटी थाउजेंड माइनस करूँगा एक सौ दस थाउजेंड में से, तो ये हो जाएगा नाइन्टी थाउजेंड। तो ये नाइन्टी थाउजेंड जो होगा साथियों ये सेकेंड साल के अंत में वैल्यू होगी, बट इस पर एक परसेंट इंटरेस्ट लगेगा तो तीसरे साल के अंत में जो वैल्यू होगी दस परसेंट इस पर जैसे ही लगेगा तो ये हो जाएगी निन्यानवे हज़ार, ठीक है, क्योंकि नब्बे हज़ार का दस परसेंट जब मैं निकालूंगा तो कितना हो जाएगा, नौ हज़ार, नौ हज़ार जब मैं इसमें ऐड करूँगा तो ये जाएगा निन्यानवे हज़ार। तो साथियों निन्यानवे हज़ार उस डेट की वैल्यू होगी तीसरे साल के अंत में, बट तीसरे साल के अंत में वो तीस हज़ार रुपये पे कर रहा है, तो भाई वो तीस हज़ार जब वो पे करेगा तो ये वैल्यू कितनी बच जाएगी, ये बच जाएगी सिक्सटी नाइन थाउजेंड, ठीक है। सिक्सटी नाइन थाउजेंड को जब वो फोर्थ ईयर के एंड में पे करेगा तो सिक्सटी नाइन थाउजेंड, आप एक बात बताओ सिक्सटी नाइन थाउजेंड है ना, मैं यहाँ पर एक सेकेंड पेन चेंज कर लेता हूँ ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो, हम्म, ये सही रहेगा। तो देखो साथियों सिक्सटी नाइन थाउजेंड है ना, सिक्सटी नाइन थाउजेंड का अगर मैं आपसे पूछता हूँ कि टेन परसेंट निकाल दो तो आप एक ज़ीरो हटा दोगे, बोलोगे सिक्सटी नाइन हंड्रेड हो जाएगा, तो इसमें ये ऐड कर दो ज़ीरो ज़ीरो नाइन नौ और छः पंद्रह, तो पिचहत्तर पॉइंट नाइन थाउजेंड ये वैल्यू जो है ये फोर्थ ईयर के एंड में होगी। और यहाँ पर उसने कितना पे किया है, तो भाइयों यहाँ पर उसने चालीस हज़ार पे किए हैं, तो पिचहत्तर नौ सौ, पिचहत्तर नौ सौ में से मैं चालीस माइनस कर दूंगा, चालीस हज़ार जैसे ही मैं माइनस करूँगा मेरा कितना बचेगा, तो मेरी जो वैल्यू है वो बची है पैंतीस हज़ार नौ सौ। बट क्या ये वैल्यू, एक बात बताओ, अगर ये फोर्थ ईयर के एंड में पूछता तो मैं बोलता कि भाई इसको इतने रुपए और देकर पे करने पड़ते, बट ये क्या पूछ रहा है कि फिफ्थ ईयर के एंड में कितने पे करने पड़ रहे हैं। तो भाई पाँच साल के एंड में तो क्या होगा, ये जो फोर्थ, ये तो वैल्यू जो है ये तो फोर्थ ईयर के एंड में है, तो इस पर क्या लग जाएगा, एक साल का इंटरेस्ट और जोड़ दो, तो दस परसेंट इंटरेस्ट और जोड़ दो इस वैल्यू पे, तो दस परसेंट इंटरेस्ट कितना हो जाएगा, पैंतीस नौ सौ पे तीन हज़ार पाँच सौ नब्बे रुपये और जोड़ दो, तो ये कितना हो जाएगा, ज़ीरो नौ नौ पाँच चौदह आठ और एक नौ तीन, थ्री नाइन फोर नाइन ज़ीरो, मतलब ए ऑप्शन आपका जो है सही आंसर है। तो उम्मीद करते हैं साथियों कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन को देखो आप, इस क्वेश्चन में क्या दिया गया है? इसमें दिया गया है कि कोई सम जो है, a sum of rupees ten is lent by a child to his friend to be return in eleventh monthly instalment of one rupees each. मतलब ये कहना ये चाह रहा है कि आपने दस रुपये किसी दोस्त को उधार दिए और उससे आप ले कितने रहे हो, एक एक रुपये ग्यारह मंथ तक ले रहे हो, मतलब ग्यारह रुपये ले रहे हो वापस। तो आपका यहाँ पर जो ब्याज है, जो इंटरेस्ट है, वो कितना हो गया, एक रुपये हो गया, ठीक है। आगे क्या पूछ रहा है, द इंटरेस्ट बीइंग सिंपल, तो यहाँ पर आपने simple interest चार्ज किया है, पूछ रहा है आपसे रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है। तो इस टाइप के क्वेश्चन काफ़ी पूछे जाते हैं साथियों, ये टाइप आपको क्लियर होना चाहिए। इसमें आपको क्या करना है, देखो मैं आपसे ये पूछता हूँ कि जब टोटल इंटरेस्ट जो आपने लिया इस पूरी ट्रांजैक्शन से वो कितना है, एक रुपये, और ये एक रुपये आपने कैसे कमाया होगा कि भाई पहले साल में मैंने जो ब्याज दिया था वो दिया था दस रुपये पे, तो दस रुपये मेरा क्या रहा होगा, प्रिंसिपल रहा होगा। रेट मैं मान लेता हूँ मेरा आर परसेंट है, आर परसेंट सालाना रेट मैं मान रहा हूँ, तो जो पैसे मैं दे रहा हूँ वो रेट जो चार्ज होगा वो तो मंथली चार्ज होगा ना, तो मंथली इस रेट की वैल्यू क्या हो जाएगी, R by twelve into hundred. तो ये पहले साल के अंत में ब्याज हो जाएगा, पहले महीने के अंत में ब्याज हो जाएगा, सॉरी ध्यान देना साथियों, ये पहले महीने के अंत में ब्याज होगा। प्लस अब जो अगले साल अगले महीने जो होगा ये प्रिंसिपल जो है ये दस ना रह के कितना बच जाएगा, एक रुपया तो मैंने पे कर दिया तो ये बच जाएगा नौ, ठीक है, इंटू आर रेट हो गया, एक मंथ की ये होगी और बारह इंटू सौ क्योंकि मंथली मैं चार्ज कर रहा हूँ, प्लस ऐसे ही चलता जाएगा इंटू आर बटा बारह सौ, अब चलता जाएगा जब तक ये वन ना हो जाए, वन इंटू आर अपॉन बारह सौ। इसके बाद क्या हो जाएगा, एक रुपये पे कर देंगे और आपका डेट जो है वो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो अब आप खुद देखो, इस वन रुपये को मैं इसके इक्वल करता हूँ तो आर बटा बारह सौ मैं कॉमन ले सकता हूँ, अंदर क्या बचेगा दस प्लस नौ up to up to one, और ये जो है ये ये तो क्या है, ये नेचुरल नंबर की सीरीज़ है और इसका सम मुझे पता है कितना होता है, दस प्लस एक ग्यारह इंटू टेन बाई टू। दस से एक तक कितने नंबर हो गए, तो भाई दस से एक तक कितने नंबर हो गए, दस नंबर हो गए, और दस बटा दो कितना हो जाएगा, पाँच इंटू आर बटा बारह सौ इक्वल टू एक, ठीक है। तो साथ ही हो जाएगा आर इंटू पचपन इक्वल टू बारह सौ। पाँच से इसको मैं काटूंगा तो पाँच से कितने पे जाएगा, पाँच से जाएगा दो सौ चालीस पे और ये जाएगा ग्यारह पे, तो दो सौ चालीस बटा ग्यारह मतलब इसको काटेंगे तो ग्यारह दूनी बाईस और दो बचेगा बीस, बीस तो ग्यारह एकम ग्यारह, इक्कीस पॉइंट समथिंग आएगा, तो मतलब बी ऑप्शन आपका सही आंसर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन को देखो आप, इस क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है अ पर्सन बोरोड रुपीज़ दो हज़ार at five percent annual simple interest repayable in three equal annual instalment. तो दो हज़ार रुपये बोरो किए पाँच परसेंट की दर पे, ठीक है, और तीन सालाना जो है इंस्टॉलमेंट जा रही है, तो आपसे पूछ रहा है हर इंस्टॉलमेंट की वैल्यू कितनी है। खुद बताओ साथियों, simple interest पे जा रही है तो ये क्वेश्चन तो हम ऑलरेडी कर चुके हैं कि मान लेता हूँ कि सौ रुपये मेरी जो है पहली किश्त है, दूसरी भी सौ रुपये है, तीसरी भी सौ रुपये, बट मैं देखूंगा मेरा डेट इस प्रेजेंट वैल्यू पे कितना रहेगा। तो भाई अगर सौ रुपये किश्त रही होंगी तो अगर इस पहली किश्त को इस लास्ट साल में दिया जाना था तो दो साल का ब्याज लगेगा पाँच परसेंट पे, मतलब दस रुपये मिलेंगे। और इसको अगर मैं इस साल पे दूंगा तो एक साल का मतलब पाँच परसेंट, पाँच रुपये एक्स्ट्रा मिलेंगे। तो मेरा इस साल के अंत में जो डेट है वो कितना हो जाएगा, तीन सौ प्लस पंद्रह, तीन सौ पंद्रह रुपये हो जाएगी वैल्यू। बट डेट की रियल वैल्यू जो होगी वो कैसे निकालेंगे भाई, दो हज़ार रुपये तो मैंने बोरो करनी ना, और तीन एनुअल Installment तक मतलब दो हज़ार की जो एक्चुअल वैल्यू है ये तो सम बोरोड है, बट अगर मुझे डेट निकालना है तो वो होगा पे आप कितना पंद्रह परसेंट और निकाल लो। तो पंद्रह परसेंट की अगर मैं निकालूंगा तो पंद्रह दूनी तीस, मतलब तीन सौ रुपये और एक्स्ट्रा इसमें जोड़ लो आप, तो तेईस सौ रुपये आपका क्या हो जाएगा, डेट हो जाएगा। ठीक है, तो तेईस सौ रुपये जब ये हो जाएगा तो तेईस सौ से मैं इसको इक्वेट कर दूंगा तो ये कितना आ जाएगा, तेईस सौ बटा तीन सौ पंद्रह, ये मेरी एक यूनिट की वैल्यू आ गई। मुझे निकालना है Installment की वैल्यू, तो इसको सौ से गुना कर दो। ठीक है, पाँच से जब मैं इसको काटूंगा तो पाँच से कितने पे जाएगा, फाइव सिक्स ज़ा फाइव थ्री ज़ा सिक्सटी थ्री, और पाँच से मैं काट देता हूँ इसको, तो इसको जब मैं काटूंगा तो कितना आएगा, पाँच चौक बीस और तीस, पाँच पाँच ये कितना बचेगा, तीस ना, पाँच छः तीस और एक ज़ीरो चिपका दो। ठीक है, चार सौ साठ आ गया आपका। तो साथियों एक बात बताओ, चार सौ साठ है ना, तो ये हो जाएगा छियालीस हज़ार बटा तिरसठ। इसको सॉल्व करेंगे तो इससे पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि ये वैल्यू मैं अप्रॉक्स निकालना चाहता हूँ कितनी है। ठीक है, तो इस चार सौ छियालीस को, चार सौ साठ को आप तिरसठ से डिवाइड कर लो। ठीक है, तो चार सौ साठ को जब मैं तिरसठ से डिवाइड करूँगा तो कितना आएगा, देखो तिरसठ के उसमें ये कितने बजे जाएगा, तो अगर छः गुना सात करते हैं तो बयालीस के आसपास जाता है, तो मैं चेक करूँगा कि सात के आसपास जा रहा है क्या, तो सात को जब मैं इसे गुना करूँगा तो हो जाएगा चार सौ बीस और इक्कीस, चार सौ बीस और इक्कीस कितना हो जाएगा, चार सौ इकतालीस हो जाएगा। तो सात के आसपास ये वैल्यू आने वाली है मेरी। ठीक है, आठ पे ही जा नहीं सकती है, तो ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इस क्वेश्चन को देखो साथियों आप, क्वेश्चन में क्या दिया गया है, Surabhi bought a heater, Surabhi ने एक हीटर खरीदा पच्चीस सौ पचास रुपये के लिए and decided to pay it in two equal installment at four percent yearly compound interest rate. ठीक है, पहले हमने जो देखी थी किश्त, वो देखी थी कि वो कुछ अमाउंट बोरो कर रहा है, बट वो जो बोरो कर रहा था वो simple interest पे बोरो कर रहा था, यहाँ पर वो compound interest पे बोरो कर रहा है और सालाना वो इस Installment को दे रहा है। तो आपसे पूछ रहा है कि उस Installment की जो वैल्यू है वो क्या होगी। तो साथियों खुद बताओ, फोर परसेंट रेट है ना पर एनम, तो फोर परसेंट की इक्विवेलेंट फ्रैक्शन क्या हो जाएगी, पच्चीस रेशो छब्बीस, मतलब अगर पच्चीस मेरा प्रिंसिपल रहा होगा तो मैंने छब्बीस रुपये दिए होंगे। ठीक है, मतलब एक साल के एंड में मुझे कितना देना पड़ेगा, छब्बीस रुपये। बट अगर मैं बात करता हूँ दूसरे साल की, क्योंकि दो इक्वल Installment दिए हैं और एनुअली, तो अगर सेकेंड साल में मेरा प्रिंसिपल छः सौ पच्चीस रहा होगा तो मैंने पैसे कितने पे करने होंगे साल के अंत में, तो वो होगा सिक्स सेवेंटी सिक्स। बट Installment तो बराबर होनी चाहिए, तो यहाँ पर इसको मैं छब्बीस से गुना करूँगा तो मेरी नेट वैल्यू जो आएगी वो आएगी छः सौ पच्चीस प्लस पच्चीस को छः से गुना करेंगे तो इसका दो इसको देंगे तो ये पचास हो जाएगा, ये तेरह, तेरह पंजे पैंसठ, छः सौ पचास रुपये ये आ जाएंगे। तो ये कितना हो जाएगा, बारह सौ और पचहत्तर, बारह सौ पचहत्तर रुपये हो जाएंगे। इस बारह सौ पचहत्तर यूनिट की वैल्यू आपको कितनी दी हुई है, पच्चीस सौ पचास।
तो साथियों एक बार चेक करो, बारह के टेबल में ये वैल्यू इसके आसपास डबल अगर मैं देखता हूँ तो इसके डबल के आसपास होगी, तो बारह का डबल चौबीस सौ, पिचहत्तर का डबल डेढ़ सौ, चौबीस सौ प्लस डेढ़ सौ पच्चीस सौ पचास, मतलब ये वैल्यू जो है इसकी डबल है। तो मुझे क्या निकालनी है, Installment। Installment मतलब इस वैल्यू की डबल कर दूंगा मैं, तो बारह सौ तो एक हो जाएगा और एक सौ बावन एक हो जाएंगे, तो बारह सौ और एक सौ बावन, तेरह सौ बावन, डी ऑप्शन आपका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन को देखो आप। क्वेश्चन में दिया गया है a man borrowed rupees fifty thousand from a bank at ten percent per annum compounded annually. तो पचास हज़ार रुपये वो बोरो करता है किसी बैंक से, ठीक है, और ये जो बोरो करेगा ये बोरो करेगा टेन परसेंट पर एनम पे, ठीक है, और compound interest रेट है। At the end of every year he pays fifteen thousand as part of payment of the loan and interest. How much does he still owe to the bank after three such installment, ठीक है। तो आप एक बात बताओ, मैं आपसे ये पूछता हूँ कि भाई अगर वो हर साल के एंड में पंद्रह हज़ार रुपये पे कर रहा है, तो मैं ये पूछता हूँ कि भाई अगर पहले पचास हज़ार रुपये का ऋण उसने लिया था तो दस परसेंट के हिसाब से पहले साल के अंत में ये कितनी हो जाएगी ये वैल्यू, तो भाई ये वैल्यू हो जाएगी साठ हज़ार रुपये, मतलब साठ कह रहा हूँ, एक सेकेंड, पहले साल के अंत में ये वैल्यू जो हो जाएगी ये हो जाएगी इसका दस परसेंट मतलब पचपन, पचपन हज़ार रुपये। यहाँ पर वो क्या करेगा, पंद्रह हज़ार रुपये पे कर देगा, ठीक है। तो ये वैल्यू जो रही बच जाएगी वो कितनी बच जाएगी, चालीस हज़ार रुपये बच जाएगी, ठीक है। बट इस चालीस हज़ार को, ये चालीस हज़ार फर्स्ट ईयर के एंड में बची, तो मैं अगर आपसे पूछूं कि भाई अब अगले साल वो क्या करेगा, वापस से पंद्रह हज़ार पे करेगा, बट इस चालीस हज़ार पे भी दस परसेंट चार्ज होगा एक साल के लिए, तो वो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा चवालीस हज़ार। अगेन वो क्या करेगा, पंद्रह हज़ार पे करेगा, बचेगा कितने, ट्वेंटी नाइन थाउजेंड, ठीक है, नौ पाँच चौदह और दो एक तीन, बिल्कुल उनतीस हज़ार बच जाएंगे। अब दूसरे साल के अंत में ये वैल्यू बची है, तीसरे साल में जब वो वापस पे करेगा, क्योंकि इसने बोला है तीन सच Installment के बाद वो कितना जो है पैसा उसके पास बचा रहेगा बैंक के पास, ठीक है। तो भाई उनतीस हज़ार पे मैं क्या करूँगा, दस परसेंट चार्ज करूँगा, तो उनतीस हज़ार पे दस परसेंट चार्ज करेंगे तो वो होगा उनतीस सौ, तो जीरो जीरो नौ नौ दो ग्यारह इकतीस नौ सौ, इकतीस नौ सौ में से जब मैं पंद्रह हज़ार घटाऊँगा तो मुझे कितना मिलेगा, जीरो जीरो नौ और ये बचेंगे सोलह, ठीक है। तो सोलह नौ सौ जो है ये स्टैंडिंग डेट होगा उसका, ठीक है, मतलब इतना पैसा उसका बचा हुआ होगा। तो ऑप्शन ए आपका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन को देखो आप, क्वेश्चन में क्या दिया गया है, इसने बोला है कि कोई पर्सन पी है, वो एक वॉशिंग मशीन खरीदता है बाईस हज़ार रुपये कैश में। तो वॉशिंग मशीन या तो आप बाईस हज़ार रुपये कैश में खरीद सकते हो या फिर आप नौ हज़ार रुपये कैश डाउन पेमेंट करके और दो मंथली Installment, ध्यान देना मंथली Installment है, आठ आठ हज़ार रुपये की पे कर सकते हो। आपसे पूछ रहा है रेट ऑफ simple interest कितना होगा, ठीक है। तो साथियों खुद बताओ, या तो आप उसको कैश में ले सकते हो बाईस हज़ार में, ठीक है, या फिर मैं क्या कर सकता हूँ कि भाई डाउन पेमेंट कर सकता हूँ, कितने की, नौ हज़ार की। अगर नौ हज़ार की मैंने डाउन पेमेंट कर दी तो मेरा जो बैलेंस बचेगा वो कितना रहेगा, वो रहेगा बाईस में से नौ माइनस करेंगे तो तेरह, तो तेरह हज़ार बचेंगे। अब इस तेरह हज़ार पे मैं क्या करूँगा, आठ आठ हज़ार रुपये की दो किस्त पे करूँगा। तो भाई आठ हज़ार की अगर दो किस्त पे कर रहा हूँ तो आठ दूनी सोलह, सोलह हज़ार, तेरह हज़ार देने थे, मैंने दिए कितने, सोलह हज़ार, मतलब तीन हज़ार जो रहे होंगे वो क्या रहा होगा, इंटरेस्ट रहा होगा। और ये इंटरेस्ट निकलेगा कैसे कि भाई पहले साल जो आपकी तेरह हज़ार रुपये है, इस तेरह हज़ार पे आप आर परसेंट के हिसाब से मंथली जो है ब्याज दोगे। अब आर परसेंट तो सालाना है, तो अगर मुझे इसका मंथली रेट निकालना है तो आर को बारह से डिवाइड कर देंगे इंटू सौ प्लस, अब नौ, जब मैं आठ हज़ार इसमें से पे करूँगा तो तेरह में से आठ निकलेंगे तो बचेंगे कितने, पाँच हज़ार। तो पाँच हज़ार पे मैं क्या करूँगा, आर बटा बारह के हिसाब से रेट पे करूँगा, मतलब इंटरेस्ट पे करूँगा। तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, इस नेट की वैल्यू जो है वो तीन हज़ार रुपये होनी चाहिए। तीन हज़ार इक्वल टू, अब दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कट जाएंगे, ये कितना आ जाएगा एक सौ तीस बटा बारह, और ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कटने के बाद पचास आर बटा बारह, ठीक है जी। और अब ये टोटल कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा एक सौ अस्सी आर बटा बारह इक्वल टू तीन हज़ार, बारह से काटूंगा तो पंद्रह पे, पंद्रह से इसको काटूंगा तो दो सौ पे, तो आर की जो वैल्यू होगी वो कितनी होगी, दो सौ परसेंट। तो रेट जो है वो दो सौ परसेंट है। डी ऑप्शन आपका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन को देखो आप। तो इस क्वेश्चन में क्या दिया गया है साथियों, इस क्वेश्चन में ये दिया गया है कि कोई डिजिटल नोटपैड है वो पच्चीस हज़ार रुपये कैश या फिर पच्चीस सौ रुपये down payment followed by four equal monthly instalment, ठीक है, चार मंथली Installment में पे किया जाना है। या तो आप पच्चीस हज़ार रुपये दे दो या फिर पच्चीस सौ रुपये डाउन पेमेंट और चार मंथली Installment दे दो। If the rate of interest is चौबीस परसेंट, तो या तो अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो चौबीस परसेंट पर एनम है और simple interest चार्ज हो रहा है तो आपसे मंथली Installment पूछ रहा है rounded off to the nearest tenth, ठीक है, राउंड ऑफ वैल्यू पूछ रहा है आपसे आपकी। तो साथ में एक बात बताओ, या तो मैं कैश में उसको दे सकता हूँ पच्चीस हज़ार रुपये में, या फिर जो बैलेंस है डाउन पेमेंट मुझे कितनी करनी है, बाईस, पच्चीस सौ, पच्चीस सौ रुपये की डाउन पेमेंट के बाद ये कितना बचेगा, बाईस पाँच सौ, मतलब साढ़े बाईस हज़ार रुपये। तो इस साढ़े बाईस हज़ार रुपये मुझे क्या देना है भाई, इस पर मुझे चौबीस परसेंट के हिसाब से मुझे रेट इंटरेस्ट देना पड़ेगा। अब खुद बताओ कि भाई अगर मुझे, मैं ये कह रहा हूँ कि अगर मैं चौबीस परसेंट पे कर रहा हूँ, चौबीस परसेंट मैं तो सालाना दे रहा हूँ ना, तो अगर मैं आपसे पूछता हूँ मंथली, मंथली जो मंथली ब्याज होगा वो कितना होगा, वो होगा दो परसेंट, ठीक है, क्योंकि चौबीस अगर साल का है तो पर मंथ कितना हो जाएगा, दो परसेंट। तो अगर मैं बोलता हूँ कि भाई मैंने पहली किस्त जो है वो सौ एक्स की दी, क्योंकि मुझे कितनी किस्त देनी है, चार इक्वल किस्त देनी है ना, तो मैं आपसे पूछता हूँ कि अगर मैं मान लेता हूँ कि भाई मेरी सौ रुपये किस्त थी, ठीक है, दूसरी भी सौ थी, तीसरी भी सौ थी और चौथी भी सौ थी, ठीक है, तो अगर मैं आपसे पूछता हूँ कि भाई इस सौ रुपये को मैं साल के अंत में देता तो इस पर एक परसेंट चार्ज हो जाता, तो दो रुपये एक्स्ट्रा मिलते, इस पे आ, इस पे हो जाते दो, दो साल के लिए दो परसेंट मतलब चार रुपये एक्स्ट्रा, और इस पे तीन साल के लिए दो परसेंट मतलब छः रुपये एक्स्ट्रा। तो नेट जो डेट हो जाता वो कितना आ जाता, छः और दस और दो बारह, चार सौ बारह रुपये।
बट आप ध्यान देना, ये बाईस हज़ार पाँच सौ है ना, ये बाईस हज़ार पाँच सौ तो बैलेंस बचा हुआ है, ठीक है। अगर मैं पूछता हूँ कि इसको चार महीने के अंत में देना है तो इस पर चार परसेंट एक्स्ट्रा निकालना पड़ेगा, मतलब चार दूनी आठ परसेंट इसका एक्स्ट्रा निकालना पड़ेगा, तो आठ परसेंट इसमें जोड़ना पड़ेगा। तो इसका आठ परसेंट अगर मैं निकालूंगा तो वो कितना होगा, बाईस पाँच सौ, बाईस पाँच सौ को आठ से गुना करेंगे। अब आठ से इसको कैसे गुना करें, तो भाई सोलह सौ तो एक हो गया और पच्चीस अट्ठे दो सौ एक हो गया, सोलह सौ और दो सौ अट्ठारह सौ रुपये हो गए, सोलह सौ और दो सौ अट्ठारह सौ, तो अट्ठारह सौ रुपये और जोड़ दो इसमें, तो ये आपका डेट आ जाएगा यहाँ से। तो भाई ये हो जाएगा ज़ीरो ज़ीरो और आठ पाँच तेरह, दो एक तीन और एक चार और ये दो, ठीक है, चौबीस सौ, चौबीस हज़ार तीन सौ रुपये, ठीक है। इसको चेक कर लेते हैं, ज़ीरो ज़ीरो और आठ पाँच तेरह, एक दो एक तीन एक चार, हाँ तो चौबीस हज़ार तीन सौ, तो चार सौ बारह की वैल्यू कितनी है, चौबीस तीन सौ। अब एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, बटे में चार सौ बारह गुना, आपको क्या निकालनी है, इंस्टॉलमेंट निकालनी है ना, तो सौ से उसको गुना कर दो, ये लो, तो ये आंसर आपका आ जाएगा। इसको जब मैं सॉल्व करूँगा तो मैं इसको दोनों को दो से काट सकता हूँ, दो से जब मैं इसको काटूंगा तो ये आ जाएगा दो और भाई ये दो और जीरो छः, दो सौ छः बचेगा नीचे, और आपका ऊपर कितना बचेगा, बारह एक पाँच ज़ीरो, ठीक है। और फर्दर इसको काटेंगे तो देखेंगे कि ये नंबर जो है ये दो से कट रहा है, तो ये आ जाएगा एक सौ तीन और ये आ जाएगा कितना छः और जीरो सात और पाँच, छः हज़ार पिचहत्तर। अब देखो साथियों, इसको अप्रॉक्सीमेटली अगर मैं जाऊंगा तो ये जो वैल्यू है ये नौ से, ये एक से कम होगी, तो ये वैल्यू जो है इसको आप सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, इसको आप सॉल्व कर सकते हैं छः हज़ार पिचहत्तर बटा एक सौ तीन। साथियों जब इसको आप डिवाइड करोगे, ठीक है, तो इसको आप मैनुअली डिवाइड आपको करना पड़ेगा, तो इसको आप डिवाइड करेंगे तो आपको मिलेगा five eight nine eight, five eight point nine eight, ठीक है। तो अप्रॉक्सीमेटली जब इसको आप सौ से गुना करेंगे और इसको फर्दर सौ से गुना करेंगे तो आपको कितना मिलेगा, अट्ठावन सौ अट्ठानवे। और इसको राउंड ऑफ करेंगे हम, राउंड ऑफ करेंगे तो मुझे कितना मिल जाएगा, फिफ्टी नाइन हंड्रेड आसपास, क्योंकि टेन के प्लेस पे मुझे इसको राउंड ऑफ करना है, ये लिखा हुआ है यहाँ पर, ठीक है। तो फिफ्टी नाइन हंड्रेड के आसपास मेरी जो है एक मंथली जो है इंस्टॉलमेंट बन जाएगी, तो डी ऑप्शन आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस क्वेश्चन को देखो, इस क्वेश्चन में क्या दिया गया, क्वेश्चन में दिया गया कि if the cost of a mobile phone is पच्चीस हज़ार रुपये, तो किसी मोबाइल फ़ोन की कॉस्ट पच्चीस हज़ार रुपये, ठीक है, और वो अवेलेबल कैसे है कि पाँच हज़ार रुपये आप डाउन पेमेंट कर दो और तीन इक्वल एनुअल इंस्टॉलमेंट पे कर दो, ठीक है। Each installment is to be paid at the end of each year, ठीक है। सालाना जो है इंस्टॉलमेंट मुझे पे करनी है पच्चीस हज़ार रुपये, सॉरी पच्चीस परसेंट जो है compound interest है। Find the value of each installment, ठीक है। तो आपको हर इंस्टॉलमेंट की वैल्यू पता करनी है। तो आप खुद बताओ साथियों, या तो मैं इसको पच्चीस हज़ार रुपये में ले सकता हूँ, या फिर मैं क्या कर सकता हूँ कि भाई पाँच हज़ार की डाउन पेमेंट कर दूँ। पाँच हज़ार की डाउन पेमेंट का मतलब है कि बीस हज़ार रुपये जो है ये मेरा बैलेंस बच जाएगा। और इस बैलेंस को मुझे कैसे पे करना है, compound interest पे पे करना है ना। तो compound interest का तो सवाल हम कर चुके हैं भाई, पच्चीस परसेंट रेट है, पच्चीस परसेंट रेट है ना, तो पच्चीस परसेंट तो सालाना रेट है, बट मुझे Installment देनी है वो भी सालाना है। तो सही है फिर तो ये कि भाई एक अगर चार रुपये प्रिंसिपल है तो मुझे साल के अंत में कितने देने होंगे, पाँच रुपये, क्योंकि पच्चीस percent equal to one by four. और सेकेंड साल के अंत में अगर मुझे सोलह रुपये मेरे पर मैंने बोरो किए तो मुझे देने कितने होंगे साल के अंत में, वो मुझे देने होंगे पच्चीस रुपये। और अगर मैं बोलता हूँ कि मुझे Installment तीन देनी है ना, तो अगर मैं तीसरे साल के उसमें लेता हूँ तो अगर चौंसठ रुपये मैंने लिए तो मुझे पे कितने करने होंगे, एक सौ पच्चीस साल के अंत में। बट इसने बोला है सारी Installment तो बराबर है, तो यहाँ एक सौ पच्चीस है, इसको बनाने के लिए पाँच से गुना कर दूंगा, इसको बनाने के लिए पच्चीस से गुना कर दूंगा, तो नेट मेरा प्रिंसिपल जो कितना है, कितना आ जाएगा, चौंसठ प्लस सोलह पंजे अस्सी प्लस पच्चीस चौका सौ, और किस्त की एक किस्त की वैल्यू जो है वो एक सौ पच्चीस यूनिट है, ठीक है। तो चौंसठ में अस्सी जोड़ेंगे एक सौ चवालीस में सौ जोड़ेंगे दो सौ चवालीस यूनिट। इसकी जो वैल्यू होगी ना, ये दो सौ चवालीस यूनिट किसके बराबर होगा पता है, ये दो सौ चवालीस यूनिट बराबर होगा इस बीस हज़ार के, ठीक है, क्योंकि बीस हज़ार रुपये ही बचे हुए हैं, पाँच हज़ार तो ऑलरेडी पे कर चुके हैं डाउन पेमेंट की फॉर्म में। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, बीस हज़ार बटा दो सौ चवालीस, ठीक है। गुना मुझे किससे करना होगा, मुझे निकालनी है Installment की वैल्यू, तो एक सौ पच्चीस से मुझे इसको गुना करना पड़ेगा। चार से इसको काटूंगा, चार छः एकम, चार से इसको काटूंगा तो पाँच ट्रिपल ज़ीरो, ठीक है। इकसठ को पाँच हज़ार से डिवाइड कर लो, तो भाई इकसठ को जब पाँच हज़ार से डिवाइड करेंगे या फिर इकसठ को एक सौ पच्चीस से डिवाइड करो, तो इसको जब मैं इससे डिवाइड करूँगा तो इकसठ का डबल कितना होता है, एक सौ बाईस होता है, तो टू पॉइंट तीन बचेगा तीस, काम नहीं चलेगा तो एक ज़ीरो लगाएंगे तो बन जाएगा कितना, तीन सौ बन जाएगा। तो इकसठ का पाँच गुना कितना हो जाता है, तीन सौ से बड़ा हो जाता है, तो चार गुने पे जाएगा तो दो सौ टू पॉइंट ज़ीरो फोर जाएगा। अब इसका डबल करना है ना भाई, भाई इसका डबल कितना, मतलब इसका पाँच गुना कितना होगा, तो इसको पाँच से जब मैं गुना करूँगा तो एक हज़ार तो एक आ जाएगा, ठीक है। पहले हम इस डेसिमल को शिफ्ट कर लेते हैं, तो ये कितना हो जाएगा, दो हज़ार चालीस हो जाएगा। इनको पाँच से गुना करना है तो भाई इसका कितना हो जाएगा, दस हज़ार तो एक हो जाएगा और चालीस पंजे दो सौ, दस हज़ार दो सौ के आसपास ये वैल्यू आएगी, ठीक है, और उससे बड़ी ही होगी। तो ये दो वैल्यू तो पॉसिबल नहीं है, इन दोनों में से ही होगा। अब देखो साथियों, मुझे और थोड़ा सॉल्व करना पड़ेगा इस सवाल को ताकि मैं इस आंसर के आसपास जा सकूँ। तो इसको फर्दर और सॉल्व करेंगे तो भाई देखो इकसठ चौका कितना होता है, इकसठ चौका होता है दो सौ चवालीस, दो सौ चवालीस, तीन सौ में से दो सौ चवालीस को माइनस करेंगे तो आपको बचेगा छप्पन, ठीक है, फिफ्टी सिक्स आपका बचेगा, तो पाँच सौ साठ। तो इकसठ के टेबल में पाँच सौ साठ के आसपास जो नंबर होगा वो कौन सा होगा। अब देखो छः, इसको मैं आठ गुना करूँगा तो कितना बचेंगे, नौ गुना जब हम करेंगे इसका तो आ जाएगा नौ और चौवन, five four nine, five four nine. तो ये कितना होगा, ग्यारह का डिफरेंस मतलब एक सौ दस, और यहाँ पे क्या लिखूंगा मैं, नौ, ठीक है।
अब देखो खुद पता चल रहा है भाई ये जो नौ नंबर आने वाला है, ठीक है, अब 110 के इकसठ के टेबल में 110 के आसपास तो ये वन पे ही जाएगा, ठीक है। अब देखो इसको अगर मैं इस डेसिमल से वो करता हूँ, शिफ्ट करता हूँ, तो ये मेरा तीन डेसिमल आगे चला जाएगा, मतलब ये क्या बन जाएगा ज़ीरो फोर नाइन पॉइंट वन, ठीक है। इसका पाँच गुना करना है ना, तो पाँच नौ पंचे पैंतालीस का पैंतालीस का पाँच, चार कैरी, और ये अपना कितना आ गया बीस और चार चौबीस, दो, दो का दो, पाँच दूनी दस, तो ये अप्रॉक्सीमेटली आपका आंसर आएगा दस दो सौ पैंतालीस पॉइंट पाँच जीरो, ठीक है। और फर्दर सॉल्व करेंगे तो ये नाइन पे आएगा, तो ज़ीरो तो आ नहीं सकता, तो ऑप्शन डी आपका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन को देखो आप। इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, इसमें दिया हुआ है कि what annual instalment will discharge a debt of बत्तीस सौ सत्तर रुपये due in three years at nine percent per annum simple interest. अब देखो इस टाइप के सवाल बहुत ज़्यादा पूछे जा रहे हैं, तो आपको इन सवालों पे पकड़ होनी चाहिए। ये सवाल हम ऑलरेडी दो तीन बार कर चुके हैं, तो हमें क्या करना है, मैं मान लेता हूँ सौ रुपये मेरी एनुअल Installment थी, ठीक है, और मुझे कितनी Installment देनी है, इसने बोला है एनुअल Installment जा रही है और तीन साल के लिए, मतलब तीन Installment होंगी, ठीक है। अब मैं ये चेक करूँगा इस साल के अंत में डेट कितना हो जाएगा, तो इस सौ रुपये को अगर मैं यहाँ पर देता तो एक साल के लिए नौ परसेंट मतलब नौ रुपये एक्स्ट्रा हो जाते, इस पर दो साल के लिए मतलब नौ दूनी अट्ठारह, अट्ठारह रुपये एक्स्ट्रा हो जाते, तो तीन सौ, तीन सौ और नौ और आठ, तीन सौ सत्ताईस यूनिट आपके जो डेट है वो हो जाता। बट डेट की रियल वैल्यू आपको कितनी दी हुई है, इसका दस गुना दी हुई है, मतलब किस्त जो हो जाएंगी आपकी वो भी क्या हो जाएंगी, इसका दस गुना, मतलब एक हज़ार रुपये आपकी किस्त हो जाएगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन को देखो। क्वेश्चन में दिया गया है a man borrows rupees अट्ठारह हज़ार and undertakes to pay back with compound interest at a rate of twenty percent annually in two equal yearly installment, ठीक है। अब भाई किसी आदमी ने क्या करा, अट्ठारह हज़ार रुपये अट्ठारह रुपये अट्ठारह हज़ार रुपये जो है उधार ले लिए और उसको उसने वो ये कह रहा है कि बीस परसेंट रेट पे उसको दो सालाना किस्त में जो है चुकाएगा, the amount of each instalment. अब आप एक बात बताओ, बीस परसेंट की इक्विवेलेंट फ्रैक्शन क्या होती है, वन बाई फाइव, मतलब अगर आज मैंने पाँच रुपये लिए हैं तो साल के अंत में मुझे छः रुपये देने पड़ेंगे। और अगर मैं आपसे बोलता हूँ कि सेकंड साल की बात करूँ तो अगर पच्चीस रुपये लूँगा तो मुझे साल के अंत में कितना देना होगा, छत्तीस रुपये। उसने बोला Installment दोनों बराबर होनी चाहिए तो इसको छः से गुना कर दो, तो नेट प्रिंसिपल जो है पच्चीस प्लस पाँच एक तीस, और यहाँ पर कितनी है, एक Installment की वैल्यू छत्तीस है, पाँच तीन दो पाँच, पचपन यूनिट जो है वो मेरा नेट प्रिंसिपल आ गया। बट प्रिंसिपल मेरा कितना है, अठारह हज़ार, तो पचपन यूनिट की वैल्यू कितनी है भाई साहब, अठारह हज़ार, ठीक है। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, अट्ठारह हज़ार बटा पचपन। वैल्यू निकालनी है हर Installment की, ईच Installment, मतलब छत्तीस रुपये की वैल्यू निकालनी है। तो पाँच से इसको काटेंगे तो पाँच से ग्यारह पे, पाँच से एक हटेगा तीन सौ साठ और एक ज़ीरो, छत्तीस सौ आ जाएगा। और छत्तीस सौ को फर्दर देखो, छत्तीस का स्क्वायर मुझे पता है बारह छियानवे होता है, और दो जीरो चिपका दो और पौन ग्यारह, इसको काटेंगे तो ग्यारह कम ग्यारह, एक उन्नीस, ग्यारह कम ग्यारह, आठ छियासी छियासी मतलब सात। तो मेरा ऑप्शन ये नहीं हो सकते, ये नहीं हो सकते, ये नहीं हो सकते। एक सौ सत्रह मतलब सी ऑप्शन आपका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन को देखो आप। तो क्वेश्चन में क्या दिया है, a person borrowed some money on compound interest and return it in three equal annual installment. ठीक है, तो तीन इक्वल एनुअल Installment में उसको पे करता है। If the rate of interest is fifteen percent per annum, ठीक है, तो भाई उसने कुछ अमाउंट बोरो करी और उसने उसको तीन सालाना किश्तों में पे किया और ब्याज की जो दर है वो है पंद्रह परसेंट पर एनम और उसे Installment जो है वो सालाना ही देनी है। ठीक है, और हर Installment की वैल्यू कितनी है, बारह सौ सड़सठ रुपये, बारह हज़ार एक सौ सड़सठ रुपये। Then find the sum borrowed, कितना पैसा उसने उधार लिया ये आपको पूछ रहा है। ठीक है, तो आप खुद बताओ, पर पंद्रह परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है, तीन बटा बीस। तीन बटा बीस मतलब आज अगर मैं बीस रुपये ले रहा हूँ तो साल के अंत में मुझे तेईस देने पड़ेंगे। अगर सेकंड साल की बात करूँ तो चार सौ लिए होंगे तो मुझे कितने देने होंगे, पाँच सौ उनतीस। और तीसरे साल की बात करूँ तो आठ हज़ार अगर मैंने लिए होंगे तो मुझे देना कितना होगा, पाँच सौ उनतीस गुना तेईस। ठीक है, अब देखो किश्तों की सारी वैल्यू बराबर होनी चाहिए। अब देखो इसको मुझे किससे गुना करना पड़ेगा, तेईस से, और इसको गुना करना पड़ेगा पाँच सौ उनतीस से। तो नेट जो प्रिंसिपल है वो कितना आ जाएगा, आठ हज़ार प्लस तेईस गुना चार सौ, तेईस चौक बानवे होता है तो बानवे सौ प्लस पाँच सौ उनतीस को पाँच से गुना, दो से गुना करना है तो पाँच सौ उनतीस का डबल कितना हो जाएगा, एक हज़ार तो एक हो जाएगा और एक हज़ार अट्ठावन, एक हज़ार अट्ठावन। ठीक है जी, बट ये गलत है, एक हज़ार अट्ठावन नहीं होगा, ये इसका बीस गुना है ना, तो एक हज़ार अट्ठावन, एक ज़ीरो और चिपकानी पड़ेगी। ठीक है, तो ये नेट जो है वैल्यू आ जाएगी आपकी प्रिंसिपल की, और एक किश्त की वैल्यू होगी पाँच सौ उनतीस गुना तेईस। ठीक है, आपको किश्त की वैल्यू दी गई है, सम बोरोड आपसे पूछ रहा है, तो ये आपका सम बोरोड है एक तरीके से। ठीक है, पहले इसको ऐड कर लेते हैं, तो दस और नौ उन्नीस और आठ, उन्नीस और आठ सत्ताईस, तो सत्ताईस हज़ार आपके एक हो गए। ठीक है, और ये कितना हो जाएगा, सात सौ अस्सी हो जाएगा, ये सात सौ अस्सी हो जाएगा, सात सौ अस्सी और जोड़ दो तो सत्ताईस हज़ार सात सौ अस्सी यूनिट आपका क्या हो जाएगा, नेट वो हो जाएगा प्रिंसिपल। अब इसकी वैल्यू जो है वो आपको कितनी गई सवाल में, बारह सौ सड़सठ रुपये। ठीक है, अब चेक करेंगे ये वैल्यू जो है तेईस से कटेगी या नहीं कटेगी। तो भाई इसके लिए मैं इसको डिवाइड कर लेता हूँ, बारह एक सौ सड़सठ को तेईस से, तेईस चौक बानवे, तेईस पंजे एक सौ पंद्रह, तेईस पंजे एक सौ पंद्रह, बचेगा कितना, बचेगा मेरा छः, और यहाँ छियासठ, तो तेईस ये तो सिक्सटी नाइन होता है, तो ये जाएगा तेईस दूनी छियालीस, बीस बचेगा सात। अब तेईस नीमा जो होता है वो दो सौ सात होता है, तो ये पूरा कट जाएगा, तो पाँच सौ उनतीस पे ही कट रहा है ये। ठीक है, पूरा पूरा कट जाएगा। और फिर पाँच सौ उनतीस से फर्दर ये मतलब कहना, कहने का मतलब ये है कि एक यूनिट की वैल्यू क्या आ जाएगी, एक रुपये। ठीक है, तो अगर एक यूनिट की वैल्यू एक रुपये मेरे भाई, तो सत्ताईस सात सौ अस्सी की वैल्यू जो होगी वो क्या होगी, सत्ताईस सात सौ अस्सी होगी, मतलब ऑप्शन ए आपका सही आंसर है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन को देखो आप।
इसने बोला है कि a mobile phone is available for पच्चीस हज़ार रुपये या फिर बावन सौ रुपये की down payment followed by four equal monthly installment. If the rate of interest is पच्चीस percent simple interest, calculate the amount of each installment. तो इस टाइप का सवाल हम ऑलरेडी कर चुके हैं कि भाई या तो आप इसको पच्चीस हज़ार रुपये ले लो या फिर आप बावन सौ रुपये की डाउन पेमेंट कर दो, मतलब आपका बैलेंस जो है वो कितना बच जाएगा। तो भाई देखो, अगर मैं इसमें से पाँच हज़ार माइनस करता तो बीस हज़ार बचते, उसमें से दो सौ और माइनस कर दो मतलब उन्नीस हज़ार आठ सौ, ठीक है, उन्नीस हज़ार आठ सौ आपका बैलेंस बच जाएगा। इस पर आपको पूछ रहा है, इससे आप बोल रहा है कि भाई आपको कुछ एक फिक्स वैल्यू जो है इंस्टॉलमेंट की वो पे कर दो, कितनी, चार, और इंस्टॉलमेंट कैसी देनी है आपको, मंथली देनी है। तो अब आप खुद बताओ, पच्चीस परसेंट अगर सालाना दे रहा है, मतलब बारह महीने का ब्याज जो है वो पच्चीस परसेंट है, तो साल का कितना आ जाएगा, एक साल का, एक साल का कितना आ जाएगा, एक महीने का कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा पच्चीस, पच्चीस कितना होता है, एक बटा चार, तो एक महीने की अगर मैं आपसे बात करता हूँ वो आ जाएगा अड़तालीस, एक बटा अड़तालीस, एक बटा अड़तालीस मतलब अगर मैंने अड़तालीस रुपये दिए तो एक रुपये मुझे उस पर क्या देना पड़ेगा, ब्याज देना पड़ेगा। अब आप खुद बताओ, उन्नीस आठ सौ आपके बचे हुए हैं ना, उन्नीस आठ सौ पे ही आपको क्या करना है, ब्याज वगैरह देना होगा, ठीक है। तो अब आप क्या करोगे, मैंने बोला मान लो कि आपने एक साल के मतलब पहले महीने में अड़तालीस रुपये दिए, ठीक है, आपको कितनी देनी है, चार देनी है ना, तो दूसरे महीने में भी आपने अड़तालीस दी, तीसरे में भी अड़तालीस दी, चौथे में भी अड़तालीस दी, ठीक है। और मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ कि भाई मेरे को नेट डेट बताओ, तो अगर इस अड़तालीस को यहाँ पर ना दे के हुए लास्ट में देता तो भाई मैं कितने एक्स्ट्रा कमाता, एक रुपया एक महीने में कमा रहा हूँ तो तीन महीनों में मैं कितने कमाता, तीन रुपये एक्स्ट्रा कमाता, यहाँ पर दो रुपये एक्स्ट्रा कमाता और इस पर एक रुपये एक्स्ट्रा कमाता, तो अड़तालीस चौक एक सौ बानवे प्लस तीन और दो पाँच और एक छः, एक सौ अट्ठानवे यूनिट जो है मेरा डेट आ जाता। बट एक्चुअली में मेरा डेट जो है, ध्यान देना ये बैलेंस है साथियों, सीधा इससे क्विट नहीं कर सकता कि आप बोल दो कि ये इसका दस गुना है तो मेरी किस्त जो हो जाएंगी वो चार सौ अस्सी रुपये हो जाएंगी, ठीक है, मतलब ये इसका सौ गुना है तो अड़तालीस सौ रुपये मेरी किस्त हो जाएंगी, वो गलत हो जाएगा क्योंकि ये बैलेंस है। इस बैलेंस को मैं देखूंगा कि चार महीने के अंत में ये कितना हो जाएगा, तो चार महीने के अंत में ये क्या हो जाएगा, कुछ नहीं है भाई, इसका चार फोर बाई फोर्टी एट निकाल लो इसका, तो one ninety eight zero zero का फोर बाई फोर्टी एट निकाल लो, चार महीने के अंत में ये ब्याज हो जाएगा, ठीक है। तो चार से काटूंगा तो ये बारह पे कटेगा, ठीक है, और बारह से इसको काटूंगा तो कितने बजेगा, बारह के बारह, तो ये कितना बचेगा अठहत्तर, अठहत्तर ते बारह छिक बहत्तर, ठीक है, छः साठ बारह पंजे साठ, सोलह पाँच सौ, सोलह पचास, मतलब सोलह पचास और जोड़ लो इसमें, जीरो पाँच आठ छः चौदह, नौ और एक दस और एक ग्यारह, टू वन फोर फाइव ज़ीरो तो two one four five zero ये आपका क्या आ जाएगा, ये आपका डेट आ जाएगा फोर चौथे महीने के अंत में, ठीक है। तो एक यूनिट की वैल्यू जो है वो कितनी आ जाएगी, two one four five zero by one nine eight into, अब मैं यहाँ मल्टीप्लाई करूँगा फोर्टी एट को, ठीक है साथियों। तो अब इसको सॉल्व करना है मुझे, मतलब मैं ये चेक कर रहा हूँ कि भाई ये वन नाइन्टी एट इसमें क्या है, ये तो ग्यारह का मल्टीपल है, और चेक करना है ये और क्या है, ये भी ग्यारह का मल्टीपल है। तो सबसे पहले इनको ग्यारह से काट लेते हैं, तो ये कितना आ जाएगा अट्ठारह, और ये कितना आ जाएगा ग्यारह, ग्यारह एकम ग्यारह, ये कितना बचेगा, ये बचेगा दस, एक सौ चार, ग्यारह नेम निन्यानवे, पाँच पचपन जीरो, ठीक है। अट्ठारह से अब चेक करेंगे, अट्ठारह से क्या कटेगा, तीन से ये कट जाएगा, तीन छिक, और तीन से जब मैं इसको काटूंगा तीन छिक अट्ठारह, एक तीन पंजे पंद्रह, जीरो, छः सौ पचास। अब मुझे दिख रहा है कि भाई छः से ये इसको काटेंगे तो आठ पे आएगा, और छः सौ पचास का आठ गुना करना है ना, तो अड़तालीस सौ तो एक हो जाएगा, और पचास इंटू आठ चार सौ, अड़तालीस सौ और चार सौ, बावन सौ रुपये आपकी किस्त बन जाएगी, ठीक है जी। तो आगे चलते हैं इस क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन को देखो, क्वेश्चन में दिया गया है a man pays back a sum of rupees बत्तीस हज़ार चार सौ पैंतालीस in three equal half yearly installment, ठीक है। तो तीन इक्वल हाफ ईयरली installment दी गई। If the rate of interest is thirteen सही वन बाई थ्री परसेंट, ठीक है, तेरह सही एक बटा तीन परसेंट, तो तेरह सही एक बटा तीन परसेंट का मतलब क्या है, तेरह तीन उनतालीस और एक चालीस, चालीस बटा तीन मतलब चालीस बटा तीन सौ, या फिर कहना मतलब ये है कि दो बटा पंद्रह, पंद्रह रुपये पे दो रुपये ब्याज मिलेगा आपको सालाना, ठीक है। और अगर मैं हाफ ईयरली की बात करूं तो हाफ ईयरली मतलब बारह महीने में इतना मिल रहा है, तो छः महीने में कितना मिलेगा, ये मिलेगा एक बटा पंद्रह, ठीक है। तो ये मेरा इफेक्टिव रेट हो जाएगा यहाँ पर। Then the total interest paid is, तो आपसे पूछ रहा है कि अगर कोई आदमी बत्तीस हज़ार चार सौ पैंतालीस रुपये लेता है, ठीक है, compound interest पे, और उस पर वो क्या करता है, तीन इक्वल हाफ ईयरली installment देता है। तो अगर मैं बोलता हूँ कि भाई मैंने पहले साल के उसमें स्टार्टिंग में पंद्रह रुपये लिए, तो साल के अंत में मुझे कितना देना पड़ेगा, सोलह रुपये देने पड़ेंगे। और ये रेट लेना आपको, ये नहीं लेना क्योंकि हाफ ईयरली किस्त आपको पे कर रहे हो, ठीक है। तो सेकेंड साल के अगर स्टार्टिंग में मैं दो सौ पच्चीस रुपये लेता हूँ तो साल के अंत में मुझे कितना देना होगा, दो सौ छप्पन रुपये। और अगर मैं तीसरे साल के उसमें लेता हूँ तो अगर तैंतीस सौ पचहत्तर रुपये मैंने स्टार्टिंग में लिए तो मुझे देना कितना होगा अंत में, वो देना होगा तो दो सौ छप्पन इंटू सोलह, ठीक है। अब साथ ही मेरे को एक बात बताओ, दो सौ छप्पन इंटू सोलह मतलब सोलह का क्यूब, सोलह का क्यूब क्या होता है, चार हज़ार छियानवे, ठीक है। अब मैं आपसे एक चीज़ पूछता हूँ कि भाई अब आप एक बात बताओ, साल जो आपकी Installment है वो तो कैसी है, इक्वल है, बट यहाँ पर Installment क्या होंगी, अलग अलग है। तो मैं क्या करूँगा, इसको सोलह से गुना कर दूंगा, इसको दो सौ छप्पन से गुना कर दूंगा, तो नेट जो मेरा प्रिंसिपल आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, तैंतीस पिचहत्तर प्लस इसको सोलह से गुना करना है तो दो सौ पच्चीस को सोलह से गुना करना है। आप मेरे को एक बात बताओ, दो सौ पच्चीस को अभी हमने आठ से गुना किया था, तो आठ से जब हमने उसको गुना किया था तो हमें कितना मिला था, हमें मिला था अट्ठारह सौ। अट्ठारह सौ का डबल ही तो करना है ना, अट्ठारह सौ का डबल कितना हो जाएगा, छत्तीस सौ।
प्लस दो सौ छप्पन को पंद्रह से गुना करना है, तो भाई इस दो सौ छप्पन का सोलह इसको दे देंगे, तो इसका सोलह जब मैं इसको दूंगा तो कितना हो जाएगा ये, ये हो जाएगा पंद्रह इंटू सोलह, और पंद्रह इंटू सोलह कितना होता है, पंद्रह इंटू सोलह होता है पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, दो सौ चालीस हो जाएगा। दो सौ चालीस को फिर फर्दर सोलह से गुना करना है, ठीक है जी। तो सोलह से जब चौबीस को गुना करेंगे तो इसका चार छियानवे, छियानवे इंटू चार, छियानवे इंटू चार कितना हो जाएगा, छः चौक नौ चौक छत्तीस, तीन सौ साठ एक हो गया, और चौबीस, तीन सौ साठ और चौबीस, तीन सौ चौरासी, मतलब अड़तीस चालीस आ जाएगा आपका, ठीक है जी, अड़तीस चालीस ही आ जाएगा। तो नेट जो आपका प्रिंसिपल है वो कितना आ जाएगा, तीन तीन छः तीन नौ, नौ सौ तो एक हो गया, ठीक है, तो नौ हज़ार एक हो गया आपका, और तीन सौ छः सौ नौ सौ, नौ सौ और आठ, नौ आठ सत्रह, सत्रह सौ एक हो गया, ठीक है। पिचहत्तर और चालीस, पिचहत्तर और चालीस कितना हो गया, पिचहत्तर और चालीस आपका हो गया एक सौ पंद्रह, ठीक है। नेट कितना हो गया, पाँच एक सात और एक आठ, दस आठ सौ पंद्रह। अब साथियों एक बात बताओ, दस आठ सौ पंद्रह मेरा क्या है, ये वो है जो मैंने सम बोरो किया है, बट यहाँ पर सम मैंने जो बोरो किया है, सम जो मैंने बोरो किया वो है बत्तीस चार सौ पैंतालीस। चेक करो, बत्तीस चार सौ पैंतालीस, तो बत्तीस चार सौ पैंतालीस और ये दस है, तो दस का अप्रॉक्सीमेटली अगर मैं देख रहा हूँ कि इसके तीन गुना के आसपास है, तो चेक करेंगे क्या इसके तीन गुना के उसमें है, तो दस का तीन गुना कितना होगा, तीस हज़ार, और आठ सौ का तीन गुना आठ तीन चौबीस, चौबीस सौ एक हो गया, और पंद्रह का तीन गुना पैंतालीस, तो ये बिल्कुल वही दिख रही है कि भाई तीन हज़ार एक हो गया, चौबीस सौ एक हो गया और पैंतालीस एक हो गया, तो इसके तीन गुना क्या, बिल्कुल मतलब इसका तीन गुना ही है बल्कि, ठीक है। तो मुझे निकालनी थी किश्त, तो किश्त क्या हो जाएंगी, चार हज़ार छियानवे, चार हज़ार छियानवे मेरी क्या थी, किश्त थी, तो हाँ चार हज़ार छियानवे मेरी क्या थी, किश्त थी, बट मुझे पूछ रहा है टोटल इंटरेस्ट पेड, ठीक है। तो टोटल इंटरेस्ट पेड मतलब अगर दस हज़ार आठ सौ पंद्रह मैंने रुपये लिए और चार हज़ार छियानवे की मैंने तीन तीन किश्त दी, तो मैंने टोटल किश्त में एक पैसा कितना दिया, तो इसका चार हज़ार छियानवे का तीन गुना मतलब बारह हज़ार एक हो गया, और छियानवे इंटू तीन, छियानवे इंटू तीन कितना हो जाएगा, दो सौ सत्तर और अठारह, दो सौ अट्ठासी, दो सौ अट्ठासी, ठीक है, दो सौ सत्तर और अठारह, आठ आठ दो, इतना रुपया दिया मैंने। तो भाई इसको इसमें से माइनस कर लो, ये आपका टोटल इंटरेस्ट आ जाएगा। तो आठ में से पाँच के तीन, आठ में से एक गया सात और दो में से आठ गए, तो एक सौ आठ और एक सौ बाईस में कितना फ़र्क है, चौदह का, चौदह और आठ बाईस। और इसका मुझे क्या करना है, तीन गुना करना है, तीन तीन नौ, सात तीन इक्कीस, तो उन्नीस है लास्ट में, तो ऑप्शन यही सही होगा मेरे हिसाब से, ठीक है। चौवालीस सौ उन्नीस रुपये आपका सही आंसर आ जाएगा। वैसे इसको पूरा सॉल्व भी कर लेते हैं, सात तीन इक्कीस दो, सात तीन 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 नौ और सात तीन इक्कीस दो, चौदह तीन बयालीस और दो चौवालीस, बिल्कुल चौवालीस सौ उन्नीस रुपये आपकी जो है क्या थी, टोटल इंटरेस्ट पेड था आपका, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इस सवाल को देखो आप, तो इस क्वेश्चन में क्या दिया है, अ लोन ऑफ आठ हज़ार नौ सौ पच्चीस रुपये is to be paid back in two equal half yearly instalment. How much is each installment if the interest is compounded half yearly at eight percent per annum. तो आपने क्या लिया, आठ हज़ार नौ सौ पच्चीस रुपये का क्या लिया, एक लोन ले लिया, ठीक है, और उसको आप दो इक्वल हाफ ईयरली इंस्टॉलमेंट में पे कर रहे हो। आठ परसेंट आपकी सालाना दर है, तो आपकी सिक्स मंथली रेट क्या हो जाएगा, फोर परसेंट। फोर परसेंट मतलब आज अगर मैं पच्चीस रुपये लेता हूँ तो मुझे कितने देने होंगे, छब्बीस रुपये। अगर मैं दो साल बाद, अगर सेकेंड साल में मैं, मतलब दूसरे साल में अगर मैं छः सौ पच्चीस रुपये लूँगा तो मुझे कितने देने होंगे, छः सौ छिहत्तर रुपये, ठीक है। तो अब आप एक बात बताओ, इंस्टॉलमेंट तो बराबर होनी चाहिए, तो इसको छब्बीस से गुना कर देंगे। छब्बीस से जब मैं इसको गुना करूँगा तो छब्बीस इंटू पच्चीस हम कर चुके हैं, छः सौ पच्चीस एक होगा और साढ़े छः सौ एक होगा, मतलब बारह सौ पचहत्तर रुपये की वैल्यू आपको कितनी दी गई है, एट नाइन टू फाइव। अब आप खुद बताओ भाई, इसका अगर मैं, इसका अगर मैं आठ गुना करूँ तो इसका अगर मैं आठ गुना करूँगा तो ये तो ज़्यादा हो जाएगा। इसका सात गुना मैं करूँगा तो बारह सत्ते चौरासी और सात पंजे पैंतीस के आसपास बिल्कुल पहुँचेगा ये। तो एक बार चेक कर लेते हैं क्या इसके सात गुना के आसपास है, तो बारह सत्ते चौरासी, तो चौरासी सौ तो एक हो गया, और पिचहत्तर इंटू सात तो चार सौ नब्बे तो एक हो गया, और पैंतीस एक हो गया, पाँच नौ तीन बारह, बिल्कुल यही है एट नाइन टू फाइव। तो इसके सात गुना है। अगर ये इसका सात गुना है और मुझे क्या निकालनी है, मुझे निकालनी है how much is each installment, किस्त की वैल्यू निकालनी है, तो मतलब सिक्स सेवेंटी सिक्स का कितने गुना करना है, नौ, सॉरी आठ गुना ही करना है, आठ नहीं यहाँ पर करना है सात गुना, ठीक है। तो इसका सात गुना करेंगे तो सात छिक बयालीस, दो आएगा, तो ये दोनों ऑप्शन तो नहीं हो सकते, इन दोनों में से होगा। तो सात का मल्टीपल मैं चेक कर लेता हूँ, वैसे आंसर जो है आपका वो बयालीस सौ के आसपास होगा, बयालीस सौ प्लस सात सौ नब्बे मतलब बयालीस सौ छियालीस सौ के, छियालीस सौ से ऊपर होगा, तो ये ऑप्शन तो नहीं हो सकता, यही ऑप्शन है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन को दिखाओ। क्वेश्चन में दिया गया है a loan is to be repaid in two equal yearly instalment if the rate of interest is ten percent per annum, ठीक है, कंपाउंडेड एनुअली, सालाना मैं कंपाउंड कर रहा हूँ, and each installment is six eight nine seven, then find the total interest charge. Total interest कितना चार्ज हुआ ये आपको बताना है। इस क्वेश्चन में क्या करना है साथियों, आपको आपसे पूछा है कि a loan is to be repaid in two equal yearly instalment, ठीक है, if the rate of interest is ten percent per annum, तो अगर सालाना दस परसेंट रेट है, ठीक है, और मैंने कितनी दी है, मैंने, इसने बोला कि मैंने दो किस्तें दी हैं, ठीक है, और सालाना मैं दे रहा हूँ, मतलब अगर आज मैं दस रुपये ले रहा हूँ तो कल मुझे कितने देने, मतलब साल के अंत में मुझे ग्यारह देने होंगे। कल मैं अगर सौ रुपये लूँगा दो साल बाद तो मुझे कितने देने होंगे, एक सौ इक्कीस रुपये। किस्तें बराबर होंगी तो ग्यारह से गुना कर देंगे, और ये कितना आ जाएगा, सौ रुपये प्लस एक सौ दस रुपये, और एक किस्त की वैल्यू आ जाएगी आपकी एक सौ इक्कीस यूनिट, ठीक है। ये कितना आ जाएगा आपका, ये आ जाएगा एक एक, ये दो सौ दस आ जाएगा, दो सौ दस यूनिट। अब दो सौ दस यूनिट की वैल्यू आपको कितनी दी है, ये तो वैल्यू दी नहीं गई है आपसे, आपसे क्या दी गई है वैल्यू, आपसे दी गई है एक सौ इक्कीस यूनिट की वैल्यू कितनी, सिक्स एट नाइन सेवन। तो एक यूनिट की वैल्यू आपकी कितनी हो जाएगी। अब देखो भाई, बारह का ये कितना है, पाँच गुना के आसपास, पाँच गुना से बड़ा ही है बल्कि, ठीक है, पाँच गुना से बड़ा मतलब सात गुना के आसपास बोल सकता हूँ क्या? सात गुना के आसपास तो नहीं बोल सकता इसको, मतलब इसको मैं काटूंगा पहले ग्यारह से, ग्यारह से कटेगा, ग्यारह से काटूंगा इसको तो ग्यारह, ग्यारह छः छियासठ और दो उनतीस, ग्यारह दूनी, ग्यारह दूनी बाईस, सात, सात आ जाएगा, ठीक है। इसको ग्यारह से फर्दर काटेंगे तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा ग्यारह पंजे पचपन और ग्यारह सत्ते सतहत्तर, फिफ्टी सेवन आ जाएगा। एक यूनिट की वैल्यू फिफ्टी सेवन रुपीज़, ठीक है। अगर एक यूनिट की वैल्यू फिफ्टी सेवन है, आपसे पूछा टोटल इंटरेस्ट चार्ज, तो भाई मेरे को एक बात बताओ, एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस की दो दी गई होंगी तो दो सौ बयालीस रुपये दिए गए होंगे, दो सौ दस मैंने उधार लिए थे, तो टोटल किस्त जो दी गई, मतलब टोटल इंटरेस्ट जो दिया गया वो कितना है, दस और बयालीस मतलब बत्तीस रुपये, बत्तीस यूनिट, तो बत्तीस इंटू सत्तावन, सात दूनी चौदह, चार आएगा। दूसरी बात, तरे सत्तावन का तीन गुना कितना होगा, सत्तावन का तीन गुना होगा मेरे भाई डेढ़ सौ प्लस इक्कीस, डेढ़ सौ और इक्कीस, वन सेवन वन ज़ीरो, ठीक है। इसमें सत्तावन का डबल और जोड़ दो, एक सौ चौदह, तो चार दो आठ एक, एक आठ दो चार, मतलब ऑप्शन ए आपका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन को देखो, a man borrowed some money and return it in two equal installment of तीन हज़ार पच्चीस each. If the rate of interest is ten percent per annum compounded annually then find the sum borrowed. अब एक बात बताओ, कुछ ऐसा ही क्वेश्चन है जो अभी हमने किया है, ठीक है, कि भाई दस परसेंट रेट है, मतलब अगर आज दस रुपये लिए तो कल ग्यारह रुपये देने होंगे, और अगर मैं सेकेंड ईयर में सौ रुपये लेता हूँ तो मुझे अंत में कितने देने होंगे, एक सौ इक्कीस रुपये, ठीक है। अब खुद बताओ, मेरी Installment जो है वो बराबर होनी चाहिए, तो इसको ग्यारह से गुना करेंगे तो टोटल कितना आ जाएगा, दो सौ दस, और एक Installment की वैल्यू एक सौ इक्कीस यूनिट आ जाएगी, ठीक है। और आपसे दी गई है क्या, किस्त दी गई है it in two equal installment of तीन हज़ार पच्चीस ईच, मतलब एक सौ इक्कीस रुपये की वैल्यू आपको दी गई है तीन हज़ार पच्चीस, ठीक है। ग्यारह से काटेंगे, ग्यारह ग्यारह जा, ग्यारह दूनी बाईस, बयासी, ग्यारह सत्ते सतहत्तर, पाँच पचपन, ग्यारह पंजे, ग्यारह से इसको काटेंगे तो पच्चीस आ जाएगा। एक यूनिट की वैल्यू कितनी है, पच्चीस रुपये। एक यूनिट की वैल्यू अगर पच्चीस रुपये है, आपसे पूछा है सम बोरोड, तो सम कितना है, इक्कीस यूनिट, दो सौ दस इंटू पच्चीस, ये आपका आंसर होगा, पच्चीस इंटू इक्कीस, तो लास्ट में सेकंड लास्ट डिजिट जो है वो फाइव आनी चाहिए, तो ये दोनों ऑप्शन तो नहीं हो सकते इन दोनों में से। अब तीन का मल्टीपल होना चाहिए, तो ये कितना है, ये है ग्यारह और दो तेरह, ये नहीं है, यही ऑप्शन है, ठीक है, क्योंकि इक्कीस है तो तीन का मल्टीपल होना चाहिए था, ठीक है। ये ऑप्शन आपका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन को देखो आप, क्वेश्चन में दिया गया है a man borrows a sum of एक हज़ार पच्चीस and pays back in two equal yearly installment, ठीक है। तो मेरे भाई इसने एक हज़ार पच्चीस रुपये उधार लिए और उसको दो इक्वल ईयरली Installment में पे किया। If the rate of interest is five percent per annum compounded yearly, और ईयरली ही मैं दे रहा हूँ, तो आपसे Installment की वैल्यू पूछ रहा है। तो अब आप मेरे को खुद बताओ, अगर बीस रुपये मैं लेता हूँ तो मुझे कितने देने होंगे, इक्कीस, क्योंकि पाँच परसेंट कितना होता है, एक बटा बीस। और दूसरे साल में अगर मैं चार सौ रुपये लेता हूँ तो मुझे अंत में कितने देने होंगे, फोर फोर वन। Installment बराबर होनी चाहिए तो इसको इक्कीस से गुना कर देंगे तो चार सौ एक हो जाएगा और चार सौ बीस एक हो जाएगा।
फोर फोर्टी वन एक किश्त की वैल्यू हो जाएगी। तो आठ सौ बीस रुपये मैंने उधार लिए हैं, तो मैंने एक किश्त कितने की बनवाई है, चार सौ इकतालीस रुपये की, ठीक है। आपसे दिया हुआ है कि आठ सौ बीस ना देते हुए आपने कितने रुपये दिए हैं, एक हज़ार पच्चीस रुपये लिए हैं सर। तो एक यूनिट की वैल्यू आपकी कितनी हो जाएगी, एक हज़ार पच्चीस बटा आठ सौ बीस। और आपसे पूछ रहा है ईच Installment की वैल्यू कितनी होगी, तो भाई एक Installment मेरी चार सौ इकतालीस रुपये की है, ठीक है। अब आप खुद बताओ, इसको मैं काटूंगा तो ये जो संख्या है इसमें तो एक प्राइम नंबर छुपा हुआ है, तो ये वो क्या है, वो है इकतालीस। बट उस इकतालीस को काटने से पहले मैं इसको पाँच से काट लेता हूँ। तो पाँच से अगर मैं इसको काटूंगा तो सोलह पंजे अस्सी, दो चार पे कटेगा ये, ठीक है, एक सौ चौंसठ आ जाएगा। और यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर आएगा पाँच दूनी जीरो पाँच, ठीक है। इकतालीस से काटूंगा तो इकतालीस चौका और इकतालीस पंजे, ठीक है, पाँच बटा चार आ जाएगा। इसका पाँच गुना करना है तो भाई दो हज़ार तो एक हो गया और इकतालीस पंजे दो सौ पाँच एक हो गया, तो बाईस सौ पाँच रुपये बटा चार, चार से इसको काटेंगे तो चार पंजे बीस, ठीक है। वैसे मैं आपको एक बात बताना था, बत्तीस तो बिल्कुल नहीं आ सकता और बत्तीस बिल्कुल नहीं आ सकता, पॉइंट पच्चीस ही आएगा लास्ट में, ठीक है। तो इसमें देखेंगे तो पाँच आ जाएगा और ये दो बीस पाँच आ जाएगा, पचपन, पचपन पे एक ही वैल्यू जा रही है, डी ऑप्शन आपका सही आंसर है, ठीक है। इस क्वेश्चन को देखो आप, तो इस क्वेश्चन में क्या दिया गया है, इसमें दिया गया कि एक मोबाइल है, उसको परचेज किया जाता है ऑन कैश पेमेंट ऑफ पंद्रह सौ रुपये, ठीक है। But the same mobile can also be purchase for the cash down payment of साढ़े तीन सौ रुपये and rest can be paid in three equal annual installment of चार सौ rupees for next three months, ठीक है। तीन महीने के लिए चार चार सौ रुपये की आपने किस्त बनवा दी। Find the rate of simple interest, ठीक है। अब आप खुद बताओ भाई, मैंने अगर पंद्रह सौ रुपये उधार लिए, ठीक है, तो या तो मैं मतलब एक मोबाइल को या तो मैं पंद्रह सौ रुपये कैश में दे लूँ, ठीक है, या फिर मैं क्या बोल रहा हूँ, या इसमें दिया गया कि या फिर मैं साढ़े तीन सौ रुपये की डाउन पेमेंट करूँ और बचा हुआ अमाउंट जो है, जो कि कितना था, बैलेंस कितना बच जाएगा, बैलेंस बच जाएगा आपका ग्यारह सौ पचास रुपये, ठीक है। तो ग्यारह सौ पचास को मैं चालीस, चार सौ, चार सौ, चार सौ रुपये की तीन इक्वल Installment में पे कर दूँ तो चार सौ रुपये तीन, चार सौ गुना तीन कितना हो गया, बारह सौ। मैंने पे करने थे मुझे कितने, ग्यारह सौ पचास, मतलब पचास रुपये मैंने क्या दिया, ब्याज दिया। और ये जो पचास रुपये ब्याज दिया गया ये कैसे बना है कि भाई आपने ग्यारह सौ पचास ना देते हुए आपने बारह सौ रुपये दिए हैं, तो इसलिए वो पचास रुपये आए हैं यहाँ पर एक्स्ट्रा। और ये कैसे मिलेंगे कि भाई पहले साल में बारह ग्यारह सौ पचास पे आपने ब्याज दिया होगा कितना, आर आर परसेंट के हिसाब से, ठीक है, इंटू ये पहले मंथ का है ना, तो अपॉन में बारह भी करूँगा, ठीक है, प्लस और अगले साल जो होगा वो चार सौ रुपये कम हो जाएंगे, मतलब इसमें से चार सौ रुपये कम करेंगे तो साढ़े सात सौ बचेंगे, उस पर आर के हिसाब से इंटू बारह प्लस तीसरे साल में कितना होगा, और एनुअल Installment है ना तो ये बारह नहीं आएगा, एक बार चेक कर लेते हैं फिर भी, साढ़े सात सौ हो गया, ये हो गया, और इसके बाद चार सौ रुपये और पे कर देंगे तो साढ़े तीन सौ बच जाएंगे इंटू आर बटा बारह, ठीक है। अब देखो पचास इक्वल टू आर बटा बारह सौ मैंने कॉमन ले लिया, और ये कितना आ जाएगा ग्यारह और सात अट्ठारह, अट्ठारह और तीन इक्कीस, बाईस, बाईस पाँच सौ, ठीक है जी। तो अब इसको मैं काटूंगा तो कितना आ जाएगा, <clears throat> जब इसको मैं काटूंगा तो ये आ जाएगा ज़ीरो से ज़ीरो कट जाएगा, और पाँच से ये, पाँच से इसको काटेंगे तो आ, ये आ जाएगा पैंतालीस, और ये कितना आ जाएगा पाँच से चौबीस, और फर्दर इसको काट सकता हूँ पाँच से दस पे, पाँच से नौ पे, और ये आ जाएगा तीन से तीन पे, तीन से आठ पे, तो अस्सी बटा तीन मेरा रेट आ जाएगा, ठीक है। अस्सी बटा तीन परसेंट मतलब छब्बीस पॉइंट छः छः परसेंट, ऑप्शन डी आपका सही आंसर है, ठीक है। और ये बारह क्यों लगाया, क्योंकि इसमें बोला है कि तीन मंथ के लिए गई हैं, तो ठीक है, तो तीन मंथली Installment आपकी गई हैं चार चार सौ रुपये की, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन को देखो आप, और लास्ट के जो दोनों क्वेश्चन है ये PYQs नहीं है, ये एडिशनल क्वेश्चन जो है मैंने वैसे डाले हैं, ये ध्यान देना आप। उससे पहले के जितने भी क्वेश्चन हैं वो दो हज़ार बाईस में पूछे गए, ठीक है। अ स्विंग मशीन कॉस्ट बीस हज़ार रुपये, a customer bought it at a down payment of पाँच हज़ार रुपये and paid the remaining amount in three equal installment. If the rate of compound interest is साढ़े बारह percent, find the amount of each installment approximately, ठीक है। तो आपसे बोल रहा है कि भाई कोई सिलाई मशीन है वो बीस हज़ार रुपये की है, ठीक है। एक बंदे ने क्या करा कि उसमें डाउन पेमेंट की, कितनी की, पाँच हज़ार, मतलब अमाउंट जो बची वो कितनी, पंद्रह हज़ार रुपये। और इस पंद्रह हज़ार को कैसे पे किया जाना है, तीन इक्वल एनुअल Installment में, ठीक है। If the rate of interest is साढ़े बारह परसेंट, तो भाई एक बात बताओ, Compound interest की रेट साढ़े बारह परसेंट है ना, तो अगर मैं बोलता हूँ कि साढ़े बारह परसेंट मतलब वन बाई एट, तो आज आठ रुपये लिए तो साल के अंत में मुझे नौ रुपये दे, देने देने होंगे। और अगर मैं सेकेंड ईयर में अगर चौंसठ रुपये लेता हूँ तो मुझे साल के अंत में इक्यासी रुपये देने होंगे। और थर्ड ईयर में अगर मैं आठ का क्यूब मतलब पाँच सौ बारह रुपये लेता हूँ तो मुझे देने कितने होंगे, सात सौ उनतीस रुपये। बट इसने बोला Installment तो इक्वल होनी चाहिए क्योंकि इक्वल Installment है, तो इसको मैं नौ से गुना कर दूंगा, इसको मैं इक्यासी से गुना कर दूंगा, तो नेट मेरा जो प्रिंसिपल बोरोड आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, पाँच सौ बारह प्लस चौंसठ को नौ से गुना करना है ना, तो पाँच सौ चालीस तो आपका एक हो गया, और नौ चौक छत्तीस, पाँच सौ चालीस प्लस छत्तीस पाँच सौ छिहत्तर प्लस इक्यासी को आठ से गुना करना है तो आठ सौ आठ और चौंसठ सिक्स फोर एट, ठीक है। और एक Installment की वैल्यू कितनी आ गई, सात सौ उनतीस रुपये, ठीक है। अब यूनिट में ये कितना हो जाएगा टोटल, पाँच और पाँच दस और छः सोलह, सोलह सौ तो एक हो गया, और सात और चार ग्यारह, मतलब सोलह सौ, सत्रह सौ दस आप पहुँच चुके हो, सत्रह सौ दस और सत्रह सौ बीस, सत्रह सौ बीस तो एक हो गया आपका, और आपके छः और दो आठ और आठ सोलह, ठीक है, तो सत्रह सौ छत्तीस रुपये, सत्रह सौ छत्तीस यूनिट की जो वैल्यू है वो कितनी दी हुई है सवाल में, वो सवाल में दी हुई है पंद्रह हज़ार, ठीक है जी, पंद्रह हज़ार। तो एक यूनिट की वैल्यू जो है वो कितनी आ जाएगी, पंद्रह हज़ार बटा सत्रह सौ छत्तीस, ठीक है, और आपसे पूछ रहा है ईच इंस्टॉलमेंट की वैल्यू, तो इसको सात सौ उनतीस से और गुना कर दो। पहले चेक करो कि ये संख्या जो है सात से कटेगी या नहीं कटेगी, आ, मतलब नौ से कटेगी या नहीं कटेगी। तो ये हो जाएगा सात और छः तेरह, तेरह और तेरह, तेरह और चार सत्रह होगा, नहीं कटेगी ये वैल्यू, ठीक है, ना सात से ना नौ से। तो इसको आप जब सॉल्व करोगे ना तो आपको आंसर मिलेगा ये बासठ सौ निन्यानवे के आसपास, ठीक है जी। तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा इस केस में, डी ऑप्शन आपका सही आंसर है। तो साथ ही उम्मीद करते हैं कि ये क्वेश्चंस जो हैं आपको पसंद आए होंगे, और ऐसे ही जो है मैं और सीरीज़ लाता रहूँगा, जो भी ठीक है, जो भी टॉपिक डिफिकल्ट्स होंगे उस पर हम सीरीज़ लाते रहेंगे। और अब से वीडियो जो है वो चैनल पर रेगुलरली आएंगे, जैसा कि मैंने पहले भी बताया था। और अगर आपको ये कंटेंट पसंद आ रहा है तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें, और चैनल से अगर आप नहीं जुड़े तो प्लीज़ चैनल को आप Subscribe कर सकते हैं, ठीक है, और वीडियो को एक लाइक कर सकते हैं, ठीक है। वीडियो को लाइक करने से यूट्यूब के एल्गोरिदम के अकॉर्डिंग इसके जो इंप्रेशंस हैं वो बढ़ जाते हैं और वीडियो जो है वाइडर ऑडियंस तक पहुंच पाती है। तो साथ ही उम्मीद करते हैं कि आपको यहाँ तक की चीज़ें क्लियर हुई होंगी। कोई भी आपका सुझाव है तो उसको आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, जल्दी हम और भी वीडियो के साथ आएंगे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। जय हिंद।